में बहुत खास मेहमान है, ये मिलकर स्वागत करते हैं। मेरे साथ है director National School of Drama Suresh Sharma ji. बहुत बहुत स्वागत है सुरेश जी आपका।
जी धन्यवाद।
मैंने बोला कि आप रंगमंच में अपना करियर बनाना चाहते हैं, आपने ये कब सोचा कि मुझे रंगमंच से जुड़ना है, नाटककार बनना है, नाटकों से जुड़ना है?
जी 1979 से मैंने अपना कैरियर शुरू किया और बहुत संक्षिप्त में मैं आपको बताता हूँ कि Lucknow में भारतीय नाट्य अकेडमी था, वहाँ से पहला मैंने अपना डिप्लोमा कोर्स किया, फिर तुरंत 1982 में मैं दिल्ली आ गया और राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय से 1985 में पास करके निकल गया। वो दौर बहुत अजीब सा दौर था जहाँ पे पेरेंट्स कभी भी नहीं चाहते थे कि उनका लड़का, उनका, उनकी लड़की इस फील्ड में जाए, क्योंकि वो दौर ऐसा था कि अगर आप रंगमंच या कला के क्षेत्र से जुड़े हुए, खास करके थिएटर से, तो बहुत ही हीन दृष्टि से आपको देखा जाता था।
हम्म। जी।
यहाँ तक कि कह दिया जाता था कि तुम ये काम कर रहे हो, तुम्हारी तो शादी भी नहीं होगी। उस दौर से निकल करके आज हम आए और आज का दौर हम देखते हैं कि आज पेरेंट्स इतना ज़्यादा सपोर्ट करते हैं कि वो खुद अपने बच्चे को लेकर के आते हैं और इस फील्ड में वो चाहते हैं कि उनका कैरियर बने और प्रोफेशनली वो काम करें।
बिल्कुल।
तो वो दोनों दौर देखा मैंने, एक वो दौर और आज का दौर।
एब्सोल्युटली। तो आपने रिस्क लिया, आप जुड़े थिएटर के साथ।
जी हाँ।
तो घर बैठे लोग अगर आप भी थिएटर से जुड़ना चाहते हैं, थिएटर के बारे में कुछ भी सवाल पूछना चाहते हैं, and if you see your career in the same field, तो फिर आप डायल कर सकते हैं हमारा स्टूडियो नंबर। हमारा नंबर है दो तीन शून्य नौ सात पाँच दो चार, that's two three zero nine seven five two four. Delhi से बाहर या मोबाइल से कॉल करें तो दिल्ली का एस टी डी कोड शून्य एक एक जरूर लगाएं। तो Suresh ji, risk was worth taking, लगा कि उस समय मैं रिस्क ले रहा हूँ, परिवार के अगेंस्ट जा रहा हूँ, जैसे हम हिंदी फिल्मों में देखते हैं कि नहीं मैं अपना फ्यूचर देख लूंगा, क्या कहेंगे?
जी। नहीं देखिए, वो दौर बहुत कठिन दौर था क्योंकि उस समय सीरियल्स नहीं थे, फिल्में भी साल में दो साल में एक आध आठ फिल्में बना करती थी। तो जनरली ये देखा जाता था कि जो रंगमंच का अभिनेता है वो कला फिल्मों के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त है, तो वही एक फ्यूचर होता था। और आपके Doordarshan पे मंगलवार को एक नाटक आता था, तो सोचिए इतने सारे रंगकर्मी, उनकी रोजी रोटी का तो कोई भरोसा होता नहीं था। लेकिन जो स्ट्रगल था, जिस दौर से वो निकल के आते थे, तो पुख्ता वो निखर करके आते थे।
बिल्कुल।
तभी आप उस दौर के अभिनेताओं को देखिए और आज के अभिनेताओं को देखिए, रंगमंच से संबंधित जो अभिनेता हैं वो बहुत ही फास्ट फूड की तरह इसको डील करते हैं।
बिल्कुल।
उनको लगता है कि बस हमने दो साल एक साल रंगमंच कर लिया, अब मुझे जो है मुंबई की तरफ रुख करना चाहिए। जबकि बहुत अनुशासन वाली जगह है, अनुशासन का क्षेत्र है, डेडिकेशन चाहिए, टाइम चाहिए।
वो आपके अंदर वो होना चाहिए, तभी आप इस क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं। अदरवाइज आप आएंगे, एक दो काम किया आपने और चढ़े, जिस तरह से आप चढ़ेंगे उतनी जल्दी आप उतर जाएंगे।
बिल्कुल।
अगर आप पुख्ता हैं, आप में थोड़ा सा धैर्य है, आप अनुशासित हैं, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं, वरना सॉरी नहीं।
और क्या लगता है कि थिएटर से जुड़ के आप खुद को जानते हैं? जैसे आपने कहा अनुशासन होना चाहिए, आप कितने डिसिप्लिन्ड है, आप कितने ऑब्जर्वर है, आप कितना कितना पढ़ सकते हो, तो कहीं ना कहीं थिएटर से जुड़ के एक सेल्फ रियलाइजेशन भी होती है।
देखिए, रंगमंच जो है या अभिनेता जो है, हर आदमी जो डायलॉग बोलता है वो अभिनेता नहीं है, एक यौगिक क्रिया है।
बिल्कुल।
अगर हम भरत मुनि के नाट्यशास्त्र के हिसाब से बात करें, हम परकाया प्रवेश करते हैं, हम दूसरे की आत्मा को अपने शरीर के अंदर धारण करते हैं। एक यौगिक क्रिया है, साधारण काम नहीं है।
बिल्कुल।
आप अपने अस्तित्व को खत्म करते हैं और एक ऐसे अनजान व्यक्ति की आत्मा को अपने अंदर प्रवेश कराते हैं जिसके बारे में आप नहीं जानते, और वो आपके साथ ट्रेवल करता है, यात्रा करता है।
हम्म।
तो जब तक कि आप अनुशासित नहीं हैं अपनी जिंदगी में, अपने जो रोजमर्रा का आपका काम है उसमें, तब तक कि आप कुशल अभिनेता बन ही नहीं सकते। यही कारण है कि आप देखिए कि एक अभिनेता वो है जो हर करेक्टर, हर चरित्र के साथ बदलता है, उसकी वॉक बदलती है, उसका संवाद बोलने का अंदाज बदलता है।
जी। बिल्कुल।
और स्टार, स्टार नहीं बदलता, स्टारडम उसके साथ होता, वो हर करेक्टर को अपने जैसा बनाता है। लेकिन actor,
एक ही होता
actor जो है हर करेक्टर के लिए अपने को वो कहा जाए कि ढालता है, ना कि बड़े से बड़े करेक्टर को वो अपनी हाइट पे लाता है जो स्टार है।
के साथ। बट
लेकिन actor उस करेक्टर की हाइट तक की जाने की कोशिश करता है। ये actor और star में एक ये बेसिक फर्क है।
तो क्या अब आपको ऐसे एक्टर्स मिलते हैं जो star बन सकते हैं?
actor actor होता है, star star होता है। star हमेशा अपने अंदाज को हर करेक्टर में उसकी स्टाइल होती है, वो हर करेक्टर में उस स्टाइल को फिट करता है।
जी।
लेकिन actor उस कैरेक्टर की स्टाइल में जाता है। तो actor और star में बेसिक ये फर्क है, ना कि actor बड़ा हो सकता है और।
हम्म। बिल्कुल। बड़ा हो सकता है, एक कहते हैं एक ऑरा होता है।